नमस्कार दोस्तों, भारत में सौ करोड़ नेता है। वैसे तो हर व्यक्ति नेता है, लेकिन फिर भी सौ करोड़ लोग नेता में होंगे। तो ये बात चुनाव की है, जब मेरे दोस्तों ने मुझसे कहा कि तुम्हें भाजपा को वोट देना चाहिए, मेरे भाई ने मुझसे कहा कि तुम्हें कांग्रेस को वोट देना चाहिए तो मैंने इनसे कहा कि मैं किसी को वोट दूँ ही क्यों? ये राम का देश है और राम की प्रथा है कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। इन्होंने सारे वचन तोड़ दिए। हर पार्टी का एक जैसा मैनिफेस्टो रहता है, एक जैसे वादे रहते हैं और इनका एक ही काम रहता है, वो वादे कभी पूरे नहीं करने। तो इसी तरह मेरे उस, मेरे एक दोस्त से बहस हो जाती है। तो मेरा, मैंने उससे कहा कि भैया मुझे मेरे घर वालों ने इतना पढ़ाया लिखाया, इतना कुर्ब मतलब बहुत सारे त्याग किए उन्होंने, सुखों को त्यागा और अब मैं वैसे ही घर पे फुर्सत। तो वो बोले कि भैया अब सुनो, मैंने कि मोदी जी को करना चाहिए, रोज़गार के बारे में कुछ करना चाहिए। तो वो बोले कि भैया तुम्हें पाँच लाख का इलाज फ्री दिया जा रहा है, पाँच लाख के इलाज के बाद तुम्हें भोजन के लिए अनाज भी दिया जा रहा है, तो और क्या चाहिए। तो और उसने एक बात तो बहुत ज़बरदस्त बात उस, उसने मुझसे ये कही कि देखो तेल का जो भाव इसलिए बढ़ा है कि मोदी जी के एक बयान को विपक्ष ने घुमा दिया था। विपक्ष ने ऐसे घुमा दिया था कि वो कि अगर कोई व्यक्ति पकौड़ा बेच के पैसे कमाता है तो ये एक रोज़गार है। तो विपक्ष ने प्रधानमंत्री पकौड़ा योजना करके बाहर ठेले लगा के सारी सोशल मीडिया पे बात फैला दी। तो अब ये क्या हुआ कि मोदी जी को खटक गई। अब मोदी जी ने सोचा कि तुम पकड़ो मुझे तल के बताओ। तो राजनीति की स्थिति बहुत नीचे तक गिर गई, लोग एक दूसरों को समझ नहीं रहे हैं और बेमतलबी पार्टियों का सपोर्ट करते जा रहे हैं। ये पार्टियां किसी के काम की नहीं है, जो अच्छा उसे सपोर्ट करे। जय हिंद, जय भारत।